Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे YASHO INDUSTRIES के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहले हम लोग कंपनी के थोड़े बहुत यहाँ पे फंडामेंटल्स देख लेंगे, फिर आते हैं चार्ट्स पे और देखते हैं कि हम लोग का यहाँ पे प्लान ऑफ एक्शन क्या हो सकता है। अब YASHO INDUSTRIES की अगर बात की जाए तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे ये है कि एक ये केमिकल कंपनी है, मतलब अगर देखा जाए तो स्पेशलिटी केमिकल्स के अंदर भी है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो और भी बिजनेसेस जैसे अरोमा वाले केमिकल्स और यहाँ पे फूड एंटीऑक्सीडेंट्स, ये सारी चीज़ें भी प्रोड्यूस करता है। अब पूरा अगर रेवेन्यू वाइज ब्रेकअप अगर देखोगे तो यहाँ पे अगर देखा जाए या प्रोडक्ट वाइज ब्रेकअप जो भी कहना चाहते हो, तो यहाँ पे रबर केमिकल सबसे ज़्यादा, मतलब एक तरह से अगर देखा 35% यहाँ पे आपका रेवेन्यू लेके आता है। उसके बाद यहाँ पे स्पेशलिटी केमिकल्स 25% के आसपास, और स्पेशलिटी केमिकल्स में कंपनी के लिए कुछ बड़े कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स भी हैं मार्केट के अंदर, तो उनको बीट करना भी थोड़ा सा मुश्किल है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए लुब्रिकेंट केमिकल्स के अंदर 14%, अरोमा केमिकल्स के अंदर 13 और फूड एंटीऑक्सीडेंट्स के अंदर 13%। अब यहाँ पे एरोमा केमिकल्स अगर देखा जाए तो ये बेसिकली आपका एक तरह से कंज्यूमर केमिकल हो गया, जो कि अ, एरोमा वाइज अगर देखा जाए तो कई जगह यूज़ होता है। इनफैक्ट अगर आजकल के अंदर देखा जाए तो अरोमा वाले कैंडल्स और लालटेन्स भी आते हैं, तो उन सारी जगह ये सब यूज़ होता है। तो ये आपका एक तरह से कह सकते हो कंज्यूमर केमिकल है, और बाकी सारे जो आपके ये 3-4 आपको जितने भी यहाँ पे प्रोडक्ट्स दिख रहे हैं, ये आपका एक तरह से इंडस्ट्रियल केमिकल हो जाता है। तो मेनली अगर देखा जाए तो 83% यहाँ पे आपका कह सकते हो कि अ, इंडस्ट्रियल केमिकल से आ रहा है। और रेवेन्यू वाइज देखा जाए तो इंडिया के अंदर 38% और बाकी के वर्ल्ड में अगर देखा जाए 62% के आसपास कंपनी की अर्निंग्स आपको देखने के लिए मिलेंगी। अब इधर बीच देखा जाए तो कंपनी यहाँ पे एक्सपैंड भी करते नजर आ रही है। मतलब अगर देखें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एक ऑलरेडी इनका प्रोजेक्ट चल रहा है दहेज के अंदर, एक यहाँ पे जगह है दहेज। उसके अलावा अगर देखा जाए तो यूएस के अंदर भी एक सब्सिडरी खोल के वहाँ भी कंपनी एक्सपैंड कर रही है। तो फर्दर अगर देखा जाए तो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के अंदर यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू आने वाले समय में और तेजी से यहाँ पे बढ़ सकता है। अब बाकी एक यहाँ पे प्रॉब्लम्स की बात की जाए तो यहाँ पे एक थोड़ा सा ये है कि अभी फ़िलहाल जो यहाँ पे हम लोग की मिडिल ईस्ट में जो सी वाली इश्यूज चल रहे हैं उसके चलते यहाँ पे थोड़ा बहुत फ्रीट कॉस्ट हम लोग को बढ़ते नजर आ रहा है, जिसके चलते यहाँ पे थोड़े बहुत इशू आ सकते हैं। बाकी इसके अलावा कंपनी का यह भी मानना है कि आने वाले 4 से 8 क्वार्टर के अंदर यहाँ पे एबिटा मार्जिन या ऑपरेटिंग मार्जिन जिसको हम लोग कहते हैं वो यहाँ पे कंपनी 2% से बढ़ा सकती है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ग्रोथ वगैरह यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि 5 साल की काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिली है। कंपनी की अगर वैल्यूएशन की बात की जाए तो स्टॉक की पी 44 के आसपास की है। प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ा सा यहाँ पे पीछे रह गई, लेकिन 3 साल की अगर सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो वो 31% के आसपास की है। प्रॉफिट ग्रोथ पीछे इसलिए भी रह गई क्योंकि यहाँ पे कंपनी की मार्जिन आप लोग एज अ केमिकल कंपनीज हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि इधर बीच 2022 और 21 से ही थोड़ा सा हम लोग को डाउन साइड जाते नजर आ रही थी, पहले रॉ मटेरियल के कारण। उसके बाद अगर देखा जाए तो अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो वॉर चल रही है कंटिन्यूएशन में, उसकी वजह से फ्रेट कॉस्ट के कारण, और रेवेन्यू वाइज भी अभी यहाँ पे जैसे देखे हो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से अगर यहाँ पे 62% रेवेन्यू आ रहा है और यहाँ पे अगर कंपनी एक्सपोर्ट ही नहीं कर पा रही है या उसके फ्रेट कॉस्ट बढ़ जा रहे हैं तो डेफिनेटली मार्जिन कहीं ना कहीं हिट करेगी थोड़ी बहुत। तो वो थोड़ा सा प्रॉफिट ग्रोथ हम लोग को यहाँ पे इसलिए नेगेटिव के अंदर नजर आ रहा है। बट एक पॉजिटिव फैक्टर यहाँ पे अगर उसकी बात करूँ तो फिर से यहाँ पे कंपनी थोड़ा सा प्राइस पॉइंट पे एक्सपेंशन करने का कंसिडर कर सकती है। मतलब थोड़ा बहुत अभी भी यहाँ पे कस्टमर के ऊपर थोड़ा सा प्राइस पुश कर सकती है या एक्सपेंसेस अपने पुश कर सकती है। उसके अलावा ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग को काफ़ी अच्छी नज़र आ रही हैं। उसके बाद नीचे आएंगे हम लोग यहाँ पे क्वार्टर एंड क्वार्टर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे अगर देखोगे तो यहाँ पे सेल्स के अंदर थोड़ा सा पीछे रह गई है, बट ओवरऑल अगर नेट प्रॉफिट की बात करो तो वो हम लोग को बढ़ते नजर आ रही है क्योंकि मार्जिन के अंदर इंप्रूवमेंट हम लोग को दिख रहे हैं। इसके अलावा अगर देखोगे तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर वाइज भी अगर देखा जाए तो कंपनी की यहाँ पे सेल्स थोड़ी सी कम है, बट फिर से अगर यहाँ पे अगर देखो तो नेट प्रॉफिट वाइज यहाँ पे हम लोग को एक्सपैंड करते नजर आ रही है क्योंकि मार्जिन इंप्रूव हुए हैं यहाँ पे। ट्रेलिंग 12 मंथ में अगर देखा जाए तो एक थोड़ा सा सेल्स वाइज देखोगे तो पीछे रह गई है, लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो मार्जिन अगर यहाँ पे इंप्रूव होती है तो हम लोग को नेट प्रॉफिट बढ़ते फिर से यहाँ पे नजर आ सकता है, मतलब मार्च 2024 का रिजल्ट जब तक आएगा तब। बट उसके लिए थोड़ा सा ये है कि नेक्स्ट क्वार्टर थोड़ा सा ज़्यादा मार्जिन आनी पड़ेगी, क्योंकि अगर 2022 की भी बात की जाए तो इनिशियली तो यहाँ पे मार्जिन हम लोग को ठीक ठाक देखने के लिए मिल रही थी, बाद में थोड़ा सा यहाँ पे बीच बीच में अगर देखो तो हम लोग को थोड़ा सा गिरावटें देखने के लिए मिली हैं। उसके अलावा बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे अगर देखा जाए तो ठीक ही नज़र आ रही है, मतलब स्टेबलाइज्ड कंपनी है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे ग्रोथ अभी फिलहाल देखने के लिए हम लोग को मिल नहीं रही है। बट ये है कि थोड़ा सा एक बार सिचुएशन ठीक होती है तो यहाँ पे सेल्स और कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ फिर से यहाँ पे पिकअप कर सकती है। अभी इसके अलावा अगर यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 74 से गिर के 72 पे आई है, जो कि बहुत बड़ा कोई ऐसा चेंज नहीं है। एफ आई की होल्डिंग थोड़े बहुत यहाँ पे बढ़ते नजर आ रही है, लेकिन नेग्लिजिबल है, बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पे। पब्लिक की होल्डिंग अगर देखोगे तो यहाँ पे 25% से बढ़ के सत्ताईस परसेंट के आसपास आ गई है। अब चार्ट्स पे अगर देखा जाए तो चार्ट्स पे हम लोग को एक breakout देखने के लिए यहाँ पे नजर आ रहा है अभी फिलहाल के लिए। तो वैसे तो अभी देखा जाए तो थोड़ा सा breakout पॉइंट से काफ़ी ऊपर जा चुकी है, तो अभी के लिए हमसे पूछोगे तो बाइंग करने के लिए थोड़ा सा हम लोग को यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। अब वैसे अगर आपको स्विंग ट्रेड पर्पज से बाय करना था तो एक बार को देखो आपका यहाँ पे टारगेट आपको निकल चुका है, तो अभी इनिशियली तुरंत अभी यहाँ पे दोबारा आके बाय नहीं कर सकते। लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है तो हमें लगता है कि एक थोड़ा सा स्टडी पेस के अंदर आपको धीमे धीमे कंपनी रिटर्न प्रोवाइड करना स्टार्ट कर सकती है, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी यहाँ पे ठीक है। लेकिन बाय कब करना है वो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है अभी के लिए तो, क्योंकि अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप लोग को पंद्रह बीस परसेंट ऊपर ही मिलेगी कंपनी, थोड़ा सा यहाँ पे फॉल देखने के लिए मिला है। एक चीज़ यहाँ पे अगर आप लोग नोटिस करो तो आपको एग्जैक्टली यहाँ पे 2204 वाले लेवल पे एक थोड़ा सा रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे कंपनी एक भी बार अभी तक क्लोजिंग हम लोग को नहीं दी है, तो एक बार छोटा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन हो जाता है, उसके बाद यहाँ पे अगर कंपनी फिर ये वाले लेवल्स ब्रेक करती है तो यहाँ पे हम लोग बाइंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप लोगों के मन में ये भी क्वेश्चन होगा कि कंपनी कितना ग्रो कर सकती है, तो ये देखो थोड़ा बहुत आ, मतलब एक बार को हमसे पूछोगे तो ग्रोथ की अगर बात की जाए तो इनिशियली आपको जब बाय करोगे तो अभी थोड़ा सा रोबस्ट ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है।
रीज़न यहाँ पे देखो ये है कि थोड़ा सा सेल्स और थोड़ा प्रॉफिट यहाँ पे हिट किए हैं, तो जब रिकवरी फेज आता है तो इनिशियली यहाँ पे कंपनी थोड़ा सा तेज ग्रो करती है, लेकिन फिर वही थोड़ा सा अगर लॉन्गर टर्म की बात करो तो जितना आप लोग को हिस्टोरिकली ग्रोथ देखने के लिए मिली है और जितनी बड़ी इंडस्ट्री है उस पेस पे ही ग्रो करती है, तो बाद में थोड़ा सा हो सकता है रिटर्न आपको स्लोअर पेस पे मिले यहाँ पे। तो अभी के लिए फिलहाल यहाँ से चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाना। Okay bye.